Hello friends, in this video मैं आपको दिखाऊंगा कि आप stock SIP, उसका मॉडिफिकेशन एंड कैंसिल कैसे कर सकते हैं HDFC Securities पर। अगर कोई भी Stocks आप लमसम अमाउंट देके नहीं खरीद सकते हो, उसको आप म्यूचुअल फंड की तरह SIP मोड पर भी खरीद सकते हैं HDFC Securities mobile application पर। तो चलते हैं, देख लेते हैं कि HDFC Securities पर how to create SIP in stock, how to modify it and how to cancel it. तो सारा डिटेल्स हम लोग आज देखने वाले हैं इस वीडियो पर। तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हो फॉर मोर informative videos के लिए। तो चलते शुरू करते हैं। तो देखिए, ये HDFC Securities का मोबाइल एप्लीकेशन है। तो आप जो Stocks को आप पसंद है उस Stocks को सिलेक्ट करने के बाद आप SIP कर सकते हो। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ कोई एक अच्छा Stocks, जैसा अभी पावर सेक्टर का Stocks टाटा पावर बहुत ही अच्छा कर रहा है, तो मैंने टाटा पावर लिमिटेड को सिलेक्ट किया, Tata power limited NSE। And NSE जैसे मैंने इस Stocks को सिलेक्ट किया है तो उसका जो अभी लेटेस्ट प्राइस है one twenty one rupees forty five पैसा, वो अभी स्क्रीन में आपका करेंट प्राइस आ जाएगा, सब कुछ डिटेल्स आ जाएगा। नाउ अगर आप चाहते हो कि इस Stocks को आप SIP क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो नीचे बाई सेल एंड SIP जो बटन दिया गया है एकदम नीचे देखिए बिलो सेक्शन में, तो वहाँ पे आपको SIP पर क्लिक कर देना है। तो मैं अभी SIP पर क्लिक कर रहा हूँ। तो देखिए जैसे मैंने क्लिक किया SIP बटन पर तो आपको ऐसा एक पेज दिखाई देगा जहाँ पर लिख, लिखा रहेगा create SIP and basket name. तो बास्केट नेम मैंडेटरी नहीं है, बट बास्केट नेम आप कोई भी कुछ भी डाल सकते हो। आपका पावर सेक्टर SIP, आपका जो भी नाम है A B C one, A B C two, ऐसे करके जो भी बास्केट आप नाम दे, दे सकते हो। तो फॉर एग्जांपल पर्पस मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ पावर सेक्टर स्टॉक, ठीक है, पावर सेक्टर, यहाँ पे पावर सेक्टर्स लिख रहा हूँ, बस पावर सेक्टर्स लिख दिया, बास्केट नेम। और यहाँ पे देखिए अमाउंट, जितना अमाउंट आप करना चाहोगे उस अमाउंट पर आप चाहो तो क्वांटी क्वांटिटी पर भी कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आप एवरी मंथ टेन क्वांटिटी का Stocks, कोई भी पावर, टाटा पावर के या जो भी Stocks है उसका ten quantity stocks every month purchase करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे क्वांटिटी सिलेक्ट करना पड़ेगा। और अगर आप अमाउंट सिलेक्ट करना चाहते हो कि every month I want to invest two thousand rupees, ठीक है, पावर सेक्टर टाटा पावर के लिए, तो मुझे अमाउंट सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं अमाउंट सिलेक्ट कर रहा हूँ, ओके। और फ्रीक्वेंसी मंथली है, वीकली है, फोर्टनाइटली मतलब 15 डेज एंड डेली है, तो मैं यहाँ पे मंथली सिलेक्ट कर रहा हूँ। Okay, and period of months 24 months minimum, 25, 26, मैं दो साल यानी 24 मंथ्स के लिए ये SIP करना चाहता हूँ। स्टार्ट डेट किया है, स्टार्ट डेट जो आज का डेट है उससे एक दिन दो दिन बाद आप रखिए। तो जैसे आज मैं इसका 22 कर देता हूँ, 22 ऑफ जून, ठीक है। तो मैंने डेट भी डाल दिया। अभी मुझे अमाउंट जो डालना है वो नेक्स्ट पेज में डालना है। अभी मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे नेक्स्ट पेज में आपको दिखाई दे रहा है कि टाटा पावर ऐसे Stocks, कंपनी का नाम Tata power company limited. Now यहाँ पे आपको अमाउंट एंटर करना पड़ेगा, कितना अमाउंट आप मंथली इन्वेस्ट करना चाहते हो, SIP करना चाहते हैं फॉर टाटा पावर Stocks के लिए। तो मैं यहाँ पे 2000 डाल देता हूँ, ठीक है। 2000 एवरी मंथ आप ये Stocks में आप इन्वेस्ट करोगे एज SIP, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ऐड पर क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैंने ऐड पर क्लिक करा तो यहाँ पे देखिए आपको दिखा रहा है कि एडेड सक्सेसफुली, ठीक है। Amount two thousand rupees, last trading price one twenty one rupees forty five paisa and यहाँ पे नेक्स्ट का एक बटन दिया गया है जो कि नेक्स्ट स्टेप है। तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक कर रहा हूँ। तो जैसे मैंने नेक्स्ट पर क्लिक किया, मैंने यहाँ पे पूरा इन्फॉर्मेशन आपको दिखा रहा है कि market order, cash amount, period twenty four months, start date twenty second June, amount पूरा दिखा रहा है। एंड यहाँ पे I agree with the terms and condition पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे फिर कंफर्म बटन पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे मैंने कंफर्म बटन पर क्लिक करा, आप देख सकते हो स्क्रीन पर यहाँ पे एक मैसेज आ गया, लिखा है कि S I P basket created, S I P basket number is ये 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 जो भी है एक नंबर है, ठीक है। फिर इसको अगर आपको कुछ मॉडिफिकेशन करना है, ठीक है, तो आप यहाँ पे जाके आप कर सकते हो। आप जैसे ही करोगे आपको एक एसएमएस भी आ जाएगा कि you have created an S I P for this stock, ठीक है। आपका रजिस्टर्ड मोबाइल पर एसएमएस भी आ जाएगा। तो आप जैसे व्यू SIP बुक पर क्लिक करोगे, जैसे मैंने अभी किया, आप देख सकते हो यहाँ पे कि आपको पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे व्यू SIP अगर आप करोगे, यहाँ पे जो एक ग्रीन बटन है नीचे ट्वेंटी सेकेंड जून के नीचे, तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा मॉडिफिकेशन एंड कैंसलेशन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स दिखा रहा है, कितना अमाउंट, कितना period, everything, amount, last trading price, सब कुछ। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिया गया है, either you can modify it और you can cancel the SIP, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप modify करोगे, जैसे मैंने modify क्लिक किया, तो आप फिर से फर्स्ट स्टेप में चले जाओगे, जहाँ पे आपको अमाउंट, मंथ, डेट, पीरियड सब कुछ आपको फिर से modify करना पड़ेगा। फिर मैं आपको नेक्स्ट स्टेप्स पर दिखाना चाहूँगा कि नेक्स्ट स्टेप्स क्या है।
नेक्स्ट स्टेप जैसे मैंने यहाँ पे SIP करा, नेक्स्ट स्टेप बास्केट का एक नाम देना पड़ेगा, फिर से आपको सब कुछ करना पड़ेगा सेम वे में। पावर सेक्टर, मतलब आपको पूरा चीज़ फिर से आपको वही करना पड़ेगा जो आप पहले किए थे, ठीक है। पावर सेक्टर, तो मैंने यहाँ पे सारा कुछ डाल दिया। नेक्स्ट स्टेप में मैं यहाँ पे अमाउंट डाल दिया फिर से। अगर कुछ चेंजेस करना है तो आप थ्री थाउजेंड यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। थ्री थाउजेंड कर दिया, पहले टू थाउजेंड था, मैंने चेंज कर दिया। यहाँ से आप B S C N S C select कर सकते हो, ठीक है। सिंबल फिर से आपको टाटा पावर सेलेक्ट करना पड़ेगा, अमाउंट फिर से थ्री थाउजेंड ऐड, एंड आपको यहाँ पे ये ऐड हो चुका है। यहाँ पे सेम प्रोसेस कंफर्म कर देना है आपको। यहाँ पे आपको डेट जो है वो दो दिन के बाद डालना है, तो मैंने ट्वेंटी सेकेंड डाल दिया। फिर आपको यहाँ पे कंफर्म कर देना है। तो देखिए फिर से सेम पेज में आ गया, ठीक है। तो यहाँ से आप कैंसिल भी कर सकते हो। आपको मैंने modify दिखाया, how to modify it, and आपको मैं अभी कैंसिल दिखा रहा हूँ कैसे कैंसिल करते हो आप। तो जैसा आप बटन पर क्लिक करोगे कैंसिल पर, यहाँ पे एक ग्रे कलर का बटन है कैंसिल SIP। तो देखिए जब मैं क्लिक करना चाहता हूँ यहाँ पे मुझे एक मैसेज दिखा रहा है कि are you sure you want to cancel it, तो मैं यहाँ पे येस करूँगा। तो जैसे मैंने येस किया तो देखिए आया यहाँ पे your basket has been cancelled, ठीक है, your basket has been cancelled. फिर से मैं अगर व्यू सिप में जाऊँगा तो यहाँ पे दिखा है, दिखा रहा है SIP cancelled, यहाँ पे आप देख सकते हो SIP cancelled, ठीक है। तो मतलब आपने जो बास्केट क्रिएट किया है, आपने modify भी किया, आपको मैंने कैंसलेशन भी दिया, सब कुछ आपको मैंने दिखाया, अब अभी कैंसलेशन हो गया है, ठीक है। नाउ क्वेश्चन कम्स कि मैंने सर एक साल के लिए SIP किया बट मेरे पास अभी पैसा नहीं है, I want to stop, I want to cancel it in between, ठीक है। पाँच महीने के बाद, छः महीने के बाद, सात महीने के बाद ये Stocks अच्छा नहीं कर रहे, मैं बंद करना चाहता हूँ, I want to stop SIP for this stocks, I want to cancel it. तो कैसे करना है? सेम वे में आप व्यू SIP पर जाओगे, जैसे मैंने दिखाया नेक्स्ट स्टेप में, लास्ट स्टेप में, सेम वे में आपका व्यू SIP में वो रहेगा, ठीक है। वहाँ से जाके आप कैंसिल कर सकते हो एनी टाइम। और अगर वहाँ से नहीं हो रहा है, ठीक है, सेकंड ऑप्शन है कि आप कस्टमर केयर को फ़ोन करोगे, ईमेल भी कर दोगे आप साइड बाय साइड एक ईमेल भी करके रखोगे for your document document purpose, और आप कॉल भी करोगे सेंट्रल नंबर को, HDFC Securities को, आप बताओगे उसको कि सर मेरा एक SIP है ये Stocks का, ठीक है, डिटेल्स आप थोड़ा बोल दोगे उसको, they will cancel it from back end, from their system, from back end. आप जैसे बताओगे उसको इंस्ट्रक्शन दोगे, HDFC Securities customer care, they will cancel the SIP for you. अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो आप खुद ही कर पाओगे, जैसे मैंने बताया आपको S I P, S I P, view S I P में जाके वो आपका SIP दिखाएगा, स्टॉक का SIP, वहाँ पे जाके आप any time you can modify, any time you can cancel. But फिर भी अगर आपको कैंसिल नहीं करने का कोई ऑप्शन है तो आप H D F C customer care securities को customer care at H D F C securities dot com पर मेल कर सकते हो, ईमेल। एंड ईमेल करने के बाद आप एक उसको कॉल भी कर सकते हो कि this is my S I P, ठीक है, this is the stock name, I want to cancel it, I want to stop it, I don't want to continue. तो फिर क्या करेगा H D F C securities customer care, they will cancel it from their back end system, ठीक है। ये था full process how you can invest in stock in S I P. S I P में आप कैसे कोई Stocks को खरीद सकते हो, कोई Stocks को बेच सकते हो, कोई Stocks को आप modify cancel कर सकते हो। हाँ, सेल के बारे में मैं बता दूं, कोई भी अगर SIP आप सेल करना चाहते हो तो उस Stocks को आप सिलेक्ट करोगे, व्यू SIP पे जब भी वो उसका एग्जीक्यूट हो जाएगा ऑर्डर, ठीक है, एग्जीक्यूशन होने के बाद आपको दिखाई देगा सेल ऑप्शन। अभी जैसे एग्जीक्यूशन नहीं हुआ है तो आप नहीं देख सकते हो। जैसे आपका एग्जीक्यूशन हो जाएगा फोर मंथ फाइव मंथ के बाद, तब आपको sell SIP for the stocks आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। वो ऑप्शन पर आपको सेल करना है और वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम वे अगर आपको नहीं करना आता है, आपको कुछ प्रॉब्लम हो रहा है सिस्टम में या फिर एप्लीकेशन पर, आप उसको ईमेल डाल दीजिए कस्टमर केयर को, फ़ोन कीजिए, they can sell the SIP stocks on behalf of you, ठीक है। तो कोई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप खुद ही एप्लीकेशन पर जाके व्यू SIP में जैसे वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, आपका ऑर्डर बाई हो जाएगा, आप वहाँ पे सेल SIP बोल के भी ऑप्शन दिखाई देगा, वहाँ पे जाके आप सेल कर सकते हैं। अगर आप फिर भी प्रॉब्लम हो रहा है तो HDFC securities customer care तो है ही for you, they will support you, they will help you. आप उसको इंस्ट्रक्शन दीजिएगा कि you want to sell it now, you they will sell it off for you, ठीक है। तो कितना आसान है, आप देख सकते हो कि एक Stocks पर आप SIP कैसे कर सकते हो, उसका मॉडिफिकेशन कैसे आप खुद ही कर सकते हो, उसका कैंसिलेशन एनी टाइम आप कर सकते हो, एंड उसको आप any time you can sell it also, ठीक है। तो ये था पूरा process how to buy stock in SIP mode, how to cancel it, how to modify it. Video को अगर थोड़ा सा भी informative लगा, लगा है माय फ्रेंड तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, so that it will reach to the maximum viewers. Thanks for watching. मिलते हैं ऐसे मोर informative videos के लिए, तब तक के लिए stay home and stay safe. Thank you.